बुद्धि एक बार रिवाइज करते हैं, बुद्धि क्या था? तो बुद्धि क्या था भैया? एक काबिलियत है, एक एबिलिटी है। क्या चीज के लिए? बुद्धि, इंटेलिजेंस क्या है? एबिलिटी, एबिलिटी टू लर्न, कुछ सीखने की क्षमता, समझने की क्षमता, सोचने की क्षमता, यही क्या है? बुद्धि है। इसके अलावा और भी डेफिनेशन, तो इतना तो आपको याद रखना ही रखना है, साथ ही साथ दो शब्द और याद रखना, बार बार इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, आपको ध्यान रखना चाहिए। बुद्धि क्या होती है? बुद्धि एक जन्मजात शक्ति है, आपको समझ लो विरासत में मिली, आप पैदा हुए और अगर आपके साथ कोई उटपटांग घटना नहीं हुई है, आपके दिमाग को, मस्तिष्क को चोट नहीं पहुंची है, तो आप एक नॉर्मल पावर लेके पैदा होगे और अलग से ये आपको एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। लेकिन जितनी बुद्धि आपको मिली है आप उसको विकसित कर सकते हो, डेवलप कर सकते हो, और उसमें प्रमुख भूमिका निभाएंगे आपके साथी, यार दोस्त लोग, जिस एनवायरनमेंट में आप घूम रहे हैं। इन्वायरमेंट में आपकी फैमिली भी हो सकती है, स्कूल भी हो सकता है, कॉलेज भी हो सकता है, परिस्थिति भी हो सकती है, समय भी हो सकता है। ये सारे के सारे आपकी परीक्षा लेते हैं, आपको महान बना देते हैं घटनाएं। इसी में नंबर वंबर मांग ले रहे हो जी, ठीक, चलो आपस में बात करना बंद करो, इधर ध्यान दो, ठीक है। तो एबिलिटी टू लर्न, ये उसी में ध्यान देना कि और किसकी क्षमता है कि प्रॉब्लम को सॉल्व करने की क्षमता, प्रॉब्लम सॉल्व करने की क्षमता, जो जितनी आसानी से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है उतनी आसानी से, उतनी आसानी से, जितनी आसानी से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है वो अपनी लाइफ बहुत अच्छे से जिएगा और माना जाएगा कि उसकी बुद्धि उतनी तेज है। एक उदाहरण देता हूँ, और ये सिर्फ थ्योरी पार्ट को समझाने के लिए, उदाहरण के अलावा कुछ है ही नहीं, घटनाएं के अलावा कुछ है ही नहीं। अकबर और बीरबल की कहानी आपने सुनी होगी। तो अकबर के दरबार में एक यात्री आया और अकबर को चैलेंज किया, बोले कि तुम्हारे स्टाफ लोगों में जो भी होगा बुला लो, जितने भी इंटेलिजेंट जो तुम समझते होगे उनको बुला लो, और बस ये बता देना कि मेरी मातृभाषा क्या है, मैं कहाँ का निवासी हूँ। ऐसा क्यों? तो सभी भाषा बोलता था और सभी भाषा वैसे ही एक्सेंट के साथ बोलता था। जैसे मैं इंग्लिश बोलूं, हेलो हाउ आर यू, तो ये आपको मालूम चल जाएगा कि कोई इंडियन इंग्लिश बोल रहा है, लेकिन फॉरेनर का इंग्लिश अलग, हाउ आर यू, ऐसा ऐसा कुछ आता है, ठीक है। तो ये एक्सेंट की वजह से समझ आ जाता है। तो उसने चैलेंज किया कि जिसको भी तुम होशियार समझते हो उसको बुला लो और बता देना कि मेरी मातृभाषा क्या है। सबको ट्राई कर लिया अकबर, लेकिन कोई बता नहीं पाए। बोले अलग अलग भाषा में बोलो। लास्ट में <clears throat> सब हार मान गए कि यार ये तो सब भाषा अच्छे से बोलता है, अंग्रेजी बोलता है तो भी अच्छे से, बोले तेलुगु बोलता है तो भी अच्छे से, संस्कृत बोलता है तो भी अच्छे से, जो भी बोलता है नहीं बोलता है तो भी अच्छे से, सब प्रकार का भाषा बोल रहे और उसी एक्सेंट के साथ समझ नहीं आ रहा ये कहाँ का निवासी है। अब आया बीरबल। अब अकबर की इज्जत की बात थी। बीरबल बोला, अरे महाराज टेंशन काहे लेते हो, मैं तो हूँ। अकबर बोला चैलेंज कर दिया है, देखना तुम्हारे बादशाह की इज्जत की बात है। बोला ठीक, टेंशन मत लो, मेरे को मौका दो, आज एक रात का बस मौका दो, अगले दिन सुबह मैं बता दूंगा कि ये इसकी मातृभाषा क्या है। बोला ठीक।
अब अगले दिन बीरबल आया अकबर के पास, सभी दरबार में उपस्थित थे और बीरबल बता दिया ये कहीं बाहर का नहीं है, यही हिंदुस्तान का ही है, ये बेवकूफ़ बना रहा है। गोरा दिख रहा है तो लग रहा है कि बाहर का है, अलग अलग भाषा बोल रहा है तो लग रहा है कि बाहर का है, बट ये तो हिंदुस्तान का ही है, भारत का ही है। तो जो यात्री आया था वो भी चकित हो गया कि अरे ये बता कैसे दिया। अकबर भी चकित, अरे बीरबल तुम बता कैसे दिए, इतने सारे विद्वान लोग नहीं बता पाए। तो बोला कुछ नहीं महाराज, रात में गया इसको डराया मैं, इसके रूम का बत्ती गुल कर दिया, बोले लालटेन जल रहा था बुझा दिया उसको, दिया वगैरह सब बुझा दिया, और उसको डरा रहा था भूत भूत बन के। उसका दरवाज़ा बार बार खटखटाता था और भाग जाता था, वो निकल के देखता था कौन है, फिर बंद करता था, फिर खटखटाता था, फिर भगता था। तीसरी चौथी बार के बाद आया उसको गुस्सा, अब वो बकने लगा क्या गाली। एक ठोक मीम देखे हो ना, अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं, अम्मा बहन पे, ठीक है। तो बीरबल बोला कि कोई कितना भी अंग्रेजी बोल ले, कोई कितना भी दूसरी भाषा बोल ले, लेकिन गाली अपनी मातृभाषा में देता है। और फिर बका, आप कौन सी गाली बकाओ मेरे को मत पूछना, ठीक है, और कमेंट बॉक्स में आप लिख भी मत देना। प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी क्या पढ़ा रहे हो सर, ये बता रहा हूँ प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी। तो, तो बुद्धिमान थे इसलिए सॉल्व कर पाया प्रॉब्लम, ठीक है। <laughs> तो आपको अम्मा बहन पे नहीं आना है बस, ठीक बता रहा था प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी। तो जो जितना बुद्धिमान होगा उतना जल्दी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेगा। मीनिंग ऑफ इंटेलिजेंस और अलग अलग प्रकार के डेफिनेशन देखें हम लोग, as an ability to adjust, as an ability to learn, to solve the problem, ये सारे डायमेंशंस में हमने बात की। ये देखो बुद्धि जन्मजात शक्ति, इसको याद रखना इस पॉइंट को, बुद्धि जन्मजात शक्ति है, विरासत में मिलती है ना, और वातावरण अलग से नहीं मिल सकता, लेकिन वातावरण प्रभावित करते हैं उसको, है ना। चलो, बुद्धि पर वंश परंपरा वातावरण का प्रभाव पड़ता है, इसको ध्यान रखिएगा, है ना। बुद्धि पर वंश परंपरा वातावरण का प्रभाव पड़ता है, इसको याद रख लेना। ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, इस सबको याद रखना, यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे। अभी मैं एमसीक्यूज तैयार किया हूँ, उसमें यहाँ से क्वेश्चन डले हुए हैं ना, तो ध्यान रखिएगा। फिर बुद्धि के प्रकार, काइंड्स ऑफ इंटेलिजेंस में अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि बात की थे, सोशलिस्ट सोशल इंटेलिजेंस, इस पे जो महारत हासिल करके रखा होता है ये क्या बनता है, नेता बनता है, अच्छा वक्ता बनता है, लोगों से मिलजुल कर रहता है, ठीक है, लोगों से मिलजुल कर रहता है नेता, बताया था, उदाहरण दिया। मूर्त बुद्धि, कंक्रीट बुद्धि, एक सब चीज को खोल खोल के सीख लेता है, कोई भी मशीन है, कोई पार्ट है, उसको कुचक कुचक के सीख लेगा। अमूर्त बुद्धि किताबी ज्ञान से इंटेलिजेंस आती है इसके पास, तो बुद्धि के प्रकार देखे थे। बुद्धि के विकास के क्या क्या फैक्टर है, मस्तिष्क का आकार, साइज ऑफ ब्रेन, चाइल्डहुड, वो कैसे इन्वायरमेंट में पला बड़ा, ठीक है, उसके साथ वो आइला वाला घटना तो नहीं हो गया, है ना। लाइफ ऑफ पर्सन, व्यक्ति का जीवन कैसा है, ये भी एक प्रमुख कारक होते हैं। जैसे मैं कालिदास का उदाहरण बताया, जीवन में बहुत सारी ऐसी घटनाएं होती हैं, बोलते हैं ना कि दिमाग जो है, बुद्धि है, बादाम खाने से नहीं आती, ठोकर खाने से आती है। तो कई लोगों के जीवन में ठोकर लगता है, कई लोग बहुत कम उम्र में जिम्मेदार हो जाते हैं। Maturity doesn't come from age, है ना, मैच्योरिटी, परिपक्वता उम्र के साथ, उम्र डिसाइड नहीं करती कितना कौन कितना मैच्योर है, समझ आ रही बात। आईक्यू, आज हमारा जो टॉपिक है वो है इंटेलिजेंट क्वेश्चन, यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे ही बनेंगे, तो इस बात का आप याद रखिएगा।
एकोमोडेशन और एसिमिलेशन, देखो कहाँ क्या टॉपिक चल रहा है विजय जी, और आप कहाँ एकोमोडेशन के बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है, ये तो टॉपिक से भटकने वाली बात हो गई ना, इससे रिलेटेड जो है वो पूछो नहीं जी। चलो अब देखो आईक्यू, बहुत बार सुने होंगे ये टर्म आईक्यू, अरे उसका इंटेल आईक्यू बहुत अच्छा है, हाई है, हाई लेवल आईक्यू है, बहुत बुद्धिमान है। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसका कंसेप्ट कैसे आया? तो देखिए एक व्यक्ति था अल्फ्रेड बिने करके, अल्फ्रेड बिने, इसको हिंदी में भी लिख देता हूं बिने, खास करके बस ये इसका सरनेम बस याद रखना बिने, बिने, ठीक है, आप बिने कुछ बिनना समझते हो नहीं, छत्तीसगढ़ में बिने बोलते हैं। तो अल्फ्रेड बिने, ये टी साइलेंट है, इसका स्पेलिंग ऐसी है, अल्फ्रेड बिने। तो एक रिसर्चर थे समझ लो, सबसे पहले इनके दिमाग में एक बात आई, इन्होंने देखा कि यार जैसे मैं किसी को कोई चीज़ समझाने जाता हूँ, यहाँ मान के चलो तीस चालीस बच्चे एक साथ बैठे हुए हैं, पचास सौ बच्चे एक साथ बैठे हुए हैं, मैं हर चीज़ हर किसी को तो बता रहा हूँ, लेकिन जरूरी है क्या सौ बच्चे बैठे हुए हैं तो सौ के सौ बच्चों को वो बात हजम हो जाए, वो बात समझ आ जाए, वो बात याद हो जाए? नहीं, संभव नहीं है। ऐसा क्यों? तो ऐसे ही अल्फ्रेड बीने को भी यह बात लगा। तो अल्फ्रेड बीने के दिमाग में आया कि जरूर कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ है यार जो सीखने सीखने के लिए उत्तरदायी होती है, समझने के लिए उत्तरदायी होती है। उसी को उन्होंने क्या नाम दिया? इंटेलिजेंस नाम दिया, है ना। तो फिर बीने ने क्या किया अपने एक चेले के साथ, अल्फ्रेड बीने अपने चेले के साथ, उस चेले का नाम था Theodor Simon, Theodor Simon, Simon commission वाला सुनो ना नाम, वैसे ही साइमन, तो इसका चेला था समझ लो, कौन? बीने और साइमन। तो इन्होंने, ये फ्रांस के थे ना, फ्रांस में स्टार्ट हुआ ये सब, फ्रांस में, ठीक। इन्होंने 1904 और 5 में, 4 और 5 में, 1904 और 5 दोनों याद रखना, बंगाली विभाजन हुआ था ना, तो बंगाली विभाजन बीने वैसे रिलेट कर लिया, अगर हिस्ट्री याद होगा तो ये याद कर लो, बंगाली विभाजन 1905 वाला समय है उसी टाइम का। तो 1904-5 की ये घटना है। इन्होंने एक टेस्ट कंडक्ट कराया, क्या कराया? टेस्ट कंडक्ट कराया इंटेलिजेंस के ऊपर। तो पहला इंटेलिजेंस के ऊपर टेस्ट कंडक्ट कराया, पहला first test of intelligence, first test of intelligence conduct कराया। कब हुआ? 1904 से 1905 में। ये 4-5 का डेट याद रखना, पहला टेस्ट याद रखना, फ्रांस याद रखना, बिने का नाम याद रखना, साइमन का नाम याद रखना। और ध्यान देना एक चीज जो कल मुझे बतानी थी लेकिन नहीं बताया मैं, ये इंटेलिजेंस शब्द जो है डेवलप कहाँ हुआ सर, कहाँ से डेवलप हुआ? तो ये एक लैटिन भाषा का शब्द है, लैटिन भाषा के शब्द है इंटे, इंटेलिजेंसिया और एक इंटेलिजेंट, इंटेलिजियर, इंटेलिजेंसिया और इंटेलिजियर, ये एक लैटिन भाषा का शब्द है, वहां से इंटेलिजेंस का शब्द डिराइव हुआ, यहां से इस शब्द की उत्पत्ति हुई। और इस शब्द का अर्थ होता है समझना, टू अंडरस्टैंड, समझना क्या, टू अंडरस्टैंड, ठीक है, टू अंडरस्टैंड, समझना, ठीक। तो वो लैटिन भाषा का शब्द है इंटेलिजेंट। अल्फ्रेड बिने, थियोडर साइमन, इन्होंने टेस्ट कंडक्ट कराया और टेस्ट में क्या बहुत सारे सवाल रखे थे, तो उससे कुछ बच्चों ने वो कॉमन सवाल थे, एक आम जिंदगी के सवाल थे, कुछ बच्चों ने अच्छे से हल कर लिया, कुछ बच्चों ने नहीं कर पाया। तो वहीं से उनको समझ आ गया कि नहीं यार, ये यही इंटेलिजेंस है, यही बुद्धि है, और जिसमें बुद्धिमत्ता ज़्यादा होती है वो बच्चा जल्दी सीखता है और जिसमें कम होती है वो थोड़ा लेट से सीखता है। इसीलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो बन सकता है ध्यान रखना, फिर तो थ्योरी वाला पढ़ ही लेंगे। Father of, father of intelligence test, father of intelligence test, Hindi में बोलेंगे याद रखना, बुद्धि परीक्षण के पिता, बुद्धि परीक्षण के पिता किसको बोलते हैं? पिता, बुद्धि परीक्षण के पिता किसको बोलते हैं? बिने को। बिने किसको? बिने को, सिंगल नाम, वो साइमन तो चेला था, ठीक है, क्लियर, समझ आ रही बात? तो इतना रखना, पहला टेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस किसने कंडक्ट कराया? बिने। और 1904-5 दोनों का डेट मिलता है, दोनों एक साथ नहीं देगा, इसलिए मैं 4-5 एक साथ लिखा दिया है ना। टेस्ट लेने और रिजल्ट आने में टाइम हो जाएगा नहीं, अभी जुलाई अगस्त में आपका hostel warden का पेपर हो जाएगा तो उसका रिजल्ट क्या तुरंत आ जाएगा, हो सकता है जनवरी फरवरी टाइम लग जाए, तो वैसे इन लोग भी टेस्ट किए, रिजल्ट आने में टाइम लग गया, ठीक है। तो ये 4 और 5 दोनों का ईयर आपको याद रखना है, ठीक, समझ आई बात? आगे बढ़ा जाए, चलो। अब यही बिने ही व्यक्ति थे, ध्यान देना, बिने ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने, जिन्होंने बिने ही व्यक्ति थे जिन्होंने मेंटल एज का कंसेप्ट दिया। इतना मिटा रहा हूं, ध्यान देना, है ना। यही बिने, जो अभी बिने पढ़े नहीं हम लोग, इसमें टी साइलेंट है, बिने, बिने ही वो व्यक्ति थे, इन्होंने मेंटल एज, मेंटल एज का कंसेप्ट दिया। आईक्यू का नहीं बोल रहा हूं मैं, ध्यान देना, समझना बात को, ठीक है, आईक्यू का नहीं बोल रहा हूं, मेंटल एज, मानसिक आयु, <coughs> मानसिक आयु वाला कंसेप्ट दिया, क्योंकि बिने ने देखा कि कुछ लोग 40 साल के हैं लेकिन उनमें समझदारी नहीं है, बेवकूफ जैसा काम करते हैं, और कुछ लोग देखे 20 साल के हैं लेकिन इनके पास जो अनुभव है, इनके पास जो चालाकी है, बुद्धिमत्ता है, वो 40 साल के व्यक्ति के हिसाब से।
तो मेंटल एज का कंसेप्ट, मानसिक आयु का कंसेप्ट किसने दिया? बिने ने दिया। ठीक, समझ आ रही बात? जरूरी नहीं कि अगर कोई 20 साल का बच्चा है तो 20 साल का उम्र ही रखे, वो हो सकता है 25 साल के लोगों के बराबर सोचता हो। और कई लोग जो बेवकूफ टाइप के रहते हैं, 40-50 साल के भी हो गए फिर भी समझदारी, जैसे बोलते हैं ना माँ बाप लोग, इतना बड़ा हो गया लेकिन समझदारी नहीं है, ठीक। तो मेंटल एज का कंसेप्ट किसने दिया? बिने ने दिया। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। यहां तक समझ आई बात? चलो इतना क्लियर हुआ? चलिए अब देखो मेंटल एज अलग है, अभी मेंटल एज पर आएंगे क्या होता है। जैसे मैं, मेरी उम्र मान के चलो 28 साल है, लेकिन मैं बिहेव कर रहा हूँ 40 साल के जैसे, अनुभव अनुभव मेरा 40 साल के जैसा है, तो मेरी बोली जाएगी कि मेंटल एज क्या 28 नहीं है, तो मेरा क्रॉनिकल एज है या वास्तविक उम्र है। 40 साल मेरी क्या हो जाएगी, ये 40 साल मेरी मेंटल एज हो जाएगी, है ना। और मैं 28 साल होके भी कई लोग देखना बड़े हो जाते हैं, 20-25 साल एक मैच्योर जैसा बिहेव करना चाहिए, फिर भी नहीं करते, है ना। लड़के लड़की खीकी काका बस कर रहे हैं, हिया बस कर रहे हैं। तो अगर मैं 20 साल के जैसा बिहेव कर रहा हूँ तो मेरी मेंटल एज क्या है, 20 साल, ठीक। अब 1912 की बात आती है, 1912 एक और व्यक्ति आते हैं विलियम स्टर्न। क्या? विलियम स्टर्न। एक एक चीज अभी जो बता रहा हूँ ना उसको याद कर लेना जो लिख रहा हूँ। मैं लिखता बहुत कम हूँ, ठीक है, आलसी हूँ मैं। मैं स्कूल में अगर मार खाया हूँ तो अपनी लिखावट के कारण, तो लिखावट बस अच्छी नहीं थी, ठीक, बाकी सब अच्छा था। तो विलियम स्टर्न, अगर मैं लिख रहा हूँ मतलब मेहनत कर रहा हूँ तो काम की चीज़ है। तो 1912 में कौन आया? विलियम स्टर्न। ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं बट मैं जो लिख रहा हूँ उसको याद रखना ही है। विलियम स्टर्न आए 1912 में, इन्होंने आईक्यू का कंसेप्ट दिया, इंटेलिजेंट क्वोशंट। विलियम स्टर्न जो थे इंटेलिजेंट क्वोशंट का टर्म दिया, इसी को ही हिंदी में क्या बोला गया, बुद्धि लब्धि। बुद्धि लब्धि, एक आध हिंदी स्पेलिंग वाला मिस्टेक हो जाए तो देख लेना भाई क्या था, बुद्धि लब्धि, ठीक है, ध है, बुद्धि लब्धि, intelligent quotient, IQ, intelligent quotient. तो 1912 में विलियम स्टर्न आए, इन्होंने आईक्यू का कंसेप्ट दिया, आईक्यू का। ये बताए, क्या बताए कि भैया आईक्यू हम निकाल सकते हैं अगर देखो किसी की किसी की मेंटल एज, मेंटल एज का कंसेप्ट तो पहले से कोई दे चुका था, मानसिक आयु और, और उसके वास्तविक एज, रियल एज, इसी को ही हम क्रॉनिकल एज भी बोल सकते हैं, वास्तविक आयु, क्रॉनिकल एज। इसका रेशियो हम निकालें, इसका रेशियो हम निकालें तो हम बता सकते हैं कि उसकी आईक्यू क्या है। तो आईक्यू का कंसेप्ट सबसे पहले किसने दिया? विलियम स्टर्न ने। अभी फॉर्मूला पे नहीं आ रहा हूं मैं, इस बात का ध्यान रखना, अभी फॉर्मूला पे नहीं आया, फॉर्मूला किसी और ने टाप के आगे बढ़ा दिया, अपना नाम, अपना नाम कर दिया, ठीक है।
ठीक, अब देखो, अब आगे एक व्यक्ति आते हैं टर्मन करके। टर्मन, इसने कुछ नहीं किया, इसी ने इंटू हंड्रेड कर दिया। टर्मन नाम के व्यक्ति आए, टर्मन नाम के रिसर्चर आए, इसने क्या कर दिया, मेंटल एज अपन क्रॉनिकल एज या फिर रियल एज बोलते हैं, इसमें कुछ नहीं, बस इंटू हंड्रेड कर दिया और बोला ये भैया मेरा फॉर्मूला नया, टर्मन का नाम जुड़ गया। किसका नाम जुड़ गया? टर्मन का नाम। तो ये फॉर्मूला देने वाला कौन पूछे तो याद रखना टर्मन। ये फॉर्मूला किसने दिया? टर्मन ने। ध्यान रहेगी बात। लेकिन कंसेप्ट इससे पहले किसने दिया था? कंसेप्ट इससे पहले किसने दिया? बिना बुद्धि के आदमी से बिने। ठीक है भाई, हम्म ठीक। हाँ, 1916 वाला ईयर याद रखना ना, ईयर भी याद रखते चलना, 1904-5 का। विलियम स्टर्न, पूरा नाम विलियम स्टर्न है। टर्मन का एक बार और बताओ, टर्मन का क्या बताएं जी, गीता मणिपुरी मैडम। टर्मन आया मॉडिफाई कर दिया, टर्मन आया मॉडिफाई कर दिया। ये देखो स्टैनफोर्ड एक यूनिवर्सिटी सुने क्या, स्टैनफोर्ड, स्टैनफोर्ड स्पेलिंग अगर गलत नहीं होगा तो ऐसी है स्टैनफोर्ड की स्पेलिंग। तो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में इसने रिसर्च किया, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में बहुत सारे बच्चों को बिठाया, सबका चेक किया, रिसर्च किया, बोले बताता हूँ तुम्हारा आईक्यू क्या है, ठीक। और ये परीक्षण कब किया? 1916 में। जो इससे पहले बिने और साइमन थे ना, बिने और साइमन, बिने साइमन, इन्होंने जो टेस्ट किया था, बुद्धि परीक्षण किया था, उस पर रिसर्च हुए, कई बार उसको मॉडिफाई किया गया। 1904-5 में, फिर 5 में हुआ, 8 में हुआ, 10 में हुआ, 12 में हुआ, उस रिसर्च को हम लोग नहीं पढ़ते। 1916 में इसी फॉर्मूले के हिसाब से इन्होंने जो रिसर्च किया था ना, टेस्ट कंडक्ट कराया, उसको अपना नाम दे दिया, एक इंटू हंड्रेड जोड़ के एक फॉर्मूला दे दिया टर्मन ने, mental age upon chronicle age. तो ये रिसर्च किया उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में। कहाँ? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में। समझ आ रही बात? इसी यही टर्मन ने किया। क्लियर? सीए का मीनिंग बताया तो गीता मनुपुरी, आप ध्यान से सुनते नहीं। क्रॉनिकल एज तो बताया जी, क्रॉनिकल एज, काला कालक्रमिक आयु, ठीक है, क्या? कालक्रमिक आयु, ठीक, क्लियर। इसको एक चीज और ध्यान दे सकते हो, स्टैनफोर्ड बीने नाम भी जाना जाता है इस रिसर्च को। इस रिसर्च को 1916 में जो ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में रिसर्च किया ना, इसको स्टैनफोर्ड स्टैनफोर्ड बिने रिसर्च भी बोला गया, 1916 में इन्होंने किया था, ठीक है। टर्मन वाला बता तो दिया। अब देखो, अब पूरा परीक्षण करते हैं। फ्रांस में क्या बताया, पूरा रिकैप करा रहा हूँ, एक बार ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनते नहीं हो। फ्रांस में यह टेस्ट स्टार्ट हुआ, किसने किया? बीने और उसके चेला ने। फ्रांस बीने और उसके चेला, क्या नाम था उसका? साइमन, है ना। 1904-5 में ये रिसर्च कराया, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन से 20-30 क्वेश्चन का सेट कराया, उसके हिसाब से इन लोगों ने डिसाइड किया। और मेंटल एज, फिर नेक्स्ट पॉइंट याद रखना, मेंटल एज का कंसेप्ट, मानसिक आयु का कंसेप्ट किसने दिया? मानसिक आयु का कंसेप्ट बीने ने दिया, मानसिक आयु का कंसेप्ट बीने ने दिया। टेस्ट कंडक्ट कराया, इसीलिए इसीलिए बुद्धि परीक्षण के पिता किसको बोलते हैं? बीने को बोलते हैं। बुद्धि परीक्षण के पिता, बुद्धि परीक्षण के पिता, बुद्धि परीक्षण के पिता किसको बोलते हैं? बीने को बोलते हैं। फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट किसको बोला गया? बीने को बोला गया। फिर आती है 1912 की बारी। 1912 में एक व्यक्ति आए जिसका नाम था विलियम स्टर्न। क्या था इनका नाम? William Stern. इन्होंने मेंटल एज और क्रॉनिकल एज का रेशियो बताया था। इसी को ही मॉडिफाई करके मेंटल एज और सीए मतलब करंट एज बोल सकते हो या फिर क्रॉनिकल एज, करंट एज या क्रॉनिकल एज, तो लिख देता हूं अंग्रेजी में क्रॉनिकल, क्रॉनिकल एज, ठीक है। ऊपर क्या है? मेंटल एज, एम ए है, एम सी लिखा दिया, मेंटल एज इंटू हंड्रेड कर दिया है ना। ये फॉर्मूला दिया किसने? टर्मन ने, ये टर्मन ने, ठीक। और इसने रिसर्च किया था ना, 1916 में ये फॉर्मूला दिया, 1916 में इसको मॉडिफाई करके बता दिया 1916 में। और जो रिसर्च किया तो उस रिसर्च को स्टैनफोर्ड, स्टैनफोर्ड बिने नाम दिया, स्टैनफोर्ड बिने रिसर्च, ठीक है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में किया था इसलिए उसका नाम वैसे ही हो गया, ठीक। इतना डिटेल मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। अब थोड़ा सा आगे पढ़ लेते हैं। नमस्कार, हेलो, हाय। कुछ लोग बहुत लेट से जुड़ रहे हैं, काहे लेट आते हो जी? चलो, जितना याद कराना था उस बता दिया ना, उसको एकदम लिख के रट डालना। बुद्धि लब्धि, इंटेलिजेंस क्वेश्चन, बुद्धि मापने का सबसे पहला बुद्धि परीक्षण बीने ने किया तथा साइमन ने 1905 में विकसित किया। ध्यान रहेगा, अभी बताया। इस परीक्षण में बुद्धि को मानसिक आयु के रूप में माप कर अभिव्यक्त किया गया, परंतु इसे मनोवैज्ञानिकों को अधिक संतुष्टि नहीं मिले। क्या मेंटल एज वाला, शुरुआत में कोई कंसेप्ट लेके आता है तो समझ नहीं आता ना कि अच्छा या बुरा, वो नया चीज को लोग आसानी से एक्सेप्ट नहीं करते। बोले भैया हम इतने अच्छे गिन के आ रहे कि जिस दिन पैदा हुआ वहां से गिन ले भैया, एक दो तीन चार पाँच साल दस साल बीस साल हो गए, ये वाला ये तुम कहाँ मेंटल एज का कंसेप्ट लेके आ। तो को बाकी लोगों ने मनोवैज्ञानिकों के जितने भी साइकोलॉजिस्ट थे ना, सब लोग के सब नकार दिए, बट उसमें काफी रिसर्च होते रहे होते रहे होते रहे, आखिरकार उसको एक्सेप्ट किया गया। सन 1916 में बिने साइमन परीक्षण का सबसे महत्वपूर्ण संशोधन टर्मन ने किया। इसमें बहुत सारे रिसर्च हुए, बहुत सारे अमेंडमेंट हुए, बट क्या टर्मन ने किया और इसको नाम क्या दिया? Stanford Binet, Stanford Binet research बोला, ठीक है। और कहाँ किया? स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में किया।
बुद्धि लब्धि से तात्पर्य बालक अथवा व्यक्ति की मानसिक आयु एवं वास्तविक आयु का अनुपात होता है। बुद्धि लब्धि से तात्पर्य mental age upon chronicle age. इस अनुपात में से दशमलव हटाने के लिए इस अनुपात को सौ से गुना कर दिया जाता है। मैं बताया था विलियम स्टर्न भी एक रेशियो को दिया था, है ना, उनका भी नाम सामने आता है, बट उसको इंटू हंड्रेड करके क्या कर दिए, इंटू हंड्रेड करके। ये देखो इतना अच्छा फॉर्मूला है। इस प्रकार बुद्धि लब्धि मानसिक आयु तथा कालक्रमिक आयु का एक ऐसा अनुपात है, रेशियो है, जिसे सौ से गुना करके प्राप्त किया जाता है। यही कारण है कि इसे अनुपात बुद्धि लब्धि आईक्यू कहा जाता है। अब ये फॉर्मूला को आप रट डालना भैया मेरे, रट डालना, इसको क्या करना है, रटना है, इसको याद रखना। यहाँ से क्वेश्चन आज का जो भी बता रहा हूँ पार्ट सब एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में पूछे जाने वाले पॉइंट है, तो उसको याद रखना। अब अब ध्यान देना, जैसे मान के चलो आपकी आयु, ठीक, जैसे एक आध जन कोई आयु बता दो भाई, एक आध जन कोई आयु बता दो कितनी एज है। हाँ न्यूमेरिकल भी बन सकता है सुनील पटेल जी, अभी न्यूमेरिकल ही करा रहा हूँ अभी, बता दो। चौबीस, यतीश कुमार जी बता रहे चौबीस है, चलो ठीक है, यतीश कुमार जी का एज है चौबीस, तो ये तो जिस दिन पैदा हुए वहां से भी बता रहे चौबीस साल, ठीक। यतीश जी का ले रहा हूँ, लड़कियां गलत बताती हैं ना, चौबीस साल यतीश सर का ही मानते हैं ना, यतीश सर का ही। तो यतीश जी की क्या है क्रॉनिकल आयु, कालक्रमिक आयु, वास्तविक आयु कितनी, चौबीस साल। लेकिन यतीश जी इतने अच्छे आंसर देते हैं, सब चीज बोलो पढ़ के आते हैं, सब काम करते हैं, तो उनका बिहेवियर, उनका इंटेलिजेंस, उनकी एक्यूरेसी, ये सब किसके हिसाब से है, एक मान के चलो तीस साल के लड़के के बराबर है। कितना, तीस साल के लड़के के बराबर है। तो इनका आईक्यू कितना निकलेगा, तो तीस अपॉइंट ट्वेंटी फोर इंटू हंड्रेड कर देंगे तो इसका, इनका आईक्यू निकल जाएगा। ठीक, देखो ये छह से गया पांच बार में, छह से गया चार बार में, चार से ये काट दो पच्चीस, पांच इंटू पच्चीस एक सौ पच्चीस, तो इनका आईक्यू कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस। ठीक है, क्लियर, चलो ठीक है। तो ये आईक्यू निकालने का हो गया। इस पे बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं ना, न्यूमेरिकल्स बन सकते हैं, तो उसको याद रखना। अब यहीं से आपका मेंटल एज भी पूछा जा सकता है। जैसे जैसे मैं बता रहा हूं कि मान के चलो मेरा आईक्यू अस्सी है, सौ आया मतलब एवरेज है। अगर आपका मेंटल एज बीस साल है और क्रॉनिकल एज भी बीस साल है, मतलब आप एक एवरेज स्टूडेंट हैं, नॉर्मल जैसे आपका रहना चाहिए वैसे ही हो, बीस साल में जितनी बुद्धि होनी चाहिए उतनी। अब मान के चलो मैंने आपको बता दिया आईक्यू, किसी बच्चे का आईक्यू कितना है, अस्सी है, और उसका क्रॉनिकल एज सीए या कालक्रमिक आयु कितनी है, कालक्रमिक आयु आप मान के चलिए उसकी कालक्रमिक आयु बीस साल है, तो आप मुझे उसका मेंटल एज बताइए, मेंटल एज बताइए, मेंटल एज मानसिक आयु क्या होगी उसकी।
मानसिक आयु क्या होगी? कुछ नहीं, मैथ्स का फॉर्मूला है बस, इसमें लगाना है, पुट करना है। जीनियस लोगों का कितना होता है सर जी? अभी पढ़ेंगे उसको, अभी ये फॉर्मूला के बाद ना नीचे देख लेंगे। 140 टच करे वो जीनियस, वेरी सुपीरियर। इसको बताओ पहले। हाँ नैनिश जी उसके बारे में अभी पढ़ेंगे ना जी, ये अभी नीचे वही चार्ट है, चार्ट को दिखा देता हूँ। ठीक, दो पेज स्किप करके आना था बट ठीक, आप इतने <clears throat> आप लोग इतना पूछ रहे हो तो उस चार्ट पे सीधे आते हैं। एक सौ, एक सौ साठ कहाँ से ला रहे हो भैया? एक सौ साठ साल का आदमी कोई जिएगा एक सौ साठ? कैसी कैसी बातें करते हो? चार सौ, चार, चार सौ साल कोई जिएगा? सुनील पटेल जी कैसी बातें कर रहे हो, चार सौ साल जिएगा कोई? आईक्यू ये लो भैया अस्सी है, ये फॉर्मूला में पुट करो ना, कहाँ चार सौ आठ सौ ला रहे हो? ये आईक्यू अस्सी, M A mental age, mental age निकालना है, ठीक है। अभी मैं मेंटल हो जाऊंगा, ऐसे आंसर मत दो। चार, चार सौ बोल रहे हो यार। मेंटल एज, क्रॉनिकल एज क्या था? बीस साल इंटू हंड्रेड, ठीक है, इंटू हंड्रेड। अब ये देखो इससे काटो भैया, ये पांच बार में कटेगा, एम ए बराबर ये पांच इधर आके डिवाइड हो जाएगा नहीं, अस्सी डिवाइड बाई पांच तो सोलह, इसका आंसर सोलह होगा। तो उसका मेंटल एज क्या है? सोलह। थोड़ा भोकोलोलो है, मतलब बीस साल का है लेकिन सोलह साल जैसे दिमाग है, तो कम आया तो क्या उसका एज सोलह निकल गया, ठीक है। दो सौ बत्तीस यामिनी साहू जी दो सौ बत्तीस, एक सौ साठ बता रही हैं आकांक्षा विश्वकर्मा जी। यार किसका एज एक सौ साठ जाएगा? नहीं भाई इतना नहीं, ठीक है। चलो एक आध बार और प्रैक्टिस कराने की जरूरत है, है ना। ठीक, इस प्रकार के आपके उदाहरण देख के, आपके आंसर देख के मुझे लग रहा है कि एक क्वेश्चन और कराने की जरूरत है। मैं फिर से एक क्वेश्चन देता हूँ, मुझे आईक्यू निकाल के बताओ आईक्यू कितना है अगर किसी व्यक्ति का mental age, M A short form में लिख रहा हूँ, बाकी मानसिक आयु तो जान ही सकते हो। मेंटल एज मानसिक आयु, ये सौ को भी ध्यान देना जी, सौ को ध्यान नहीं दे रहे हो इसलिए चार सौ पाँच सौ उम्र आ जा रहा है, तो चार सौ पाँच सौ भी नहीं आना चाहिए। एम ए मेंटल एज अगर किसी की तीस साल है, क्रॉनिकल एज मुझे बता दो, क्रॉनिकल एज कितना होगा? नहीं क्रॉनिकल एज आप हमको तो आईक्यू निकालना है ना। क्रॉनिकल एज ये लो आप कितना साल मान के चलना, बीस साल मान के चल लो भाई, बीस साल। अब बताओ आईक्यू कितना होगा? <laughs> अब बताओ डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, चलो ठीक है, ये तो सही है। ये तो फॉर्मूला लगाना था, आईक्यू बराबर, आईक्यू बराबर क्या, मेंटल एज, मेंटल एज तीस है, करंट एज बीस है, इंटू हंड्रेड, ये पांच बार में कट जाएगा, पाँच इंटू तीस डेढ़ सौ, सही आया है, ठीक है। ये देख लेना, इसको बाद में सॉल्व कर लेना। मेंटल एज का फिर से एक तो क्वेश्चन दे सकता हूँ, इसलिए करा रहा हूँ, हो सकता है यहाँ से पूछ दे। मेंटल एज आपको निकालना है, अगर किसी का क्रॉनिकल एज, कालक्रमिक आयु या वास्तविक आयु अगर <clears throat> इक्कीस साल है, इक्कीस साल है और उसका आईक्यू, उसका आईक्यू अगर, उसका आईक्यू अगर नब्बे है तो बताइए मेंटल एज कितनी होगी, मेंटल एज कितनी होगी, भले दशमलव में आ जाए चलेगा। अब बता दो, चार सौ और सौ मत बताना, ऋषि मुनि थोड़ी ना जो उतना दिएगा। एटीन पॉइंट नाइन नीरा मेहर जी, चलो देख लेते हैं। <clears throat> अब फॉर्मूला में पुट करना है, आईक्यू कितना है, नब्बे है, बराबर मेंटल एज हमको निकालना है, अभी नहीं मालूम, एम ए मान लेते हैं, अपॉन करंट एज क्या है इक्कीस इंटू हंड्रेड। अब एम ए को एक साइड रखो, मेंटल एज को, मानसिक आयु को, बाकी सबको इधर भेज दो भाई। नब्बे इंटू ये इधर जाके मल्टीप्लाई होगा इक्कीस डिवाइड बाई सौ, ये जीरो ये जीरो कट गया, नौ इंटू इक्कीस ये हो गया नौ दूनी अट्ठारह, one eight nine divide by ten, मतलब आ गया आपका एज eighteen point nine, eighteen point nine उसकी मानसिक आयु है, मेंटल एज है। इतना न्यूमेरिकल काफ़ी है, अभी मैथ्स कब नहीं कर रहे हैं, इससे ज़्यादा और नहीं करेंगे, ठीक है। बट फिर भी यहाँ से क्वेश्चंस बनेगा तो हमको कर लेना चाहिए। ट्वेल्व पॉइंट फोर फिर गलत है, कैलकुलेशन देख लेना। चलिए अब क्या बोल रहा है आगे देखो, इस सूत्र से स्पष्ट है, इस सूत्र मतलब होता है फॉर्मूला, इस फॉर्मूला से क्लियर है कि यदि बालक अथवा व्यक्ति की मानसिक और वास्तविक आयु समान होगी तो उसकी बुद्धि लब्धि सौ आ जाएगा। हाँ कैसे, अगर मेरी मेंटल एज पच्चीस साल है और मेरी करंट एज भी पच्चीस साल है तो भैया आईक्यू तो ये कट के सौ ही आ जाएगा ना, तो वही बोल रहा है, तो बुद्धि लब्धि कितनी आएगी, आईक्यू कितनी आएगी, सौ साल। यदि मानसिक आयु वास्तविक आयु से ज्यादा होगी तो बुद्धि लब्धि सौ से अधिक आएगी। हाँ क्योंकि अगर देखो मेरी मान के चलो मेंटल एज तीस साल है, करंट एज पच्चीस साल है, तो स्वाभाविक सी बात है ये तो एक सौ बीस आ गया। यदि मानसिक आयु वास्तविक आयु से कम है तो बुद्धि लब्धि सौ से कम आएगी। अब उसका उदाहरण दे सकते हैं, ठीक। अब ये थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस ये तो हम देखेंगे, लेकिन इसका चार्ट हम लोग देख लेते हैं आगे कि अगर सौ से ज़्यादा होता है तो किस प्रकार के बच्चे, सौ से कम होते तो किस प्रकार के बच्चे। ये शिक्षक भर्ती वाले लोग भी पढ़ते हैं, है ना। इंटेलिजेंस टेस्ट कहाँ पे है भैया चार्ट, कई लोग पूछ रहे करके दिखा रहा हूँ, नहीं तो थोड़े अगले क्लास का ये टॉपिक रहता है, चार्ट है भी कि नहीं पता नहीं है जी। ये देखो बुद्धि लब्धि, इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ मैं ताकि सब एक साथ आए।
अब इसमें बहुत सारे लोगों ने अलग अलग व्याख्या की है, जैसे गैरेट, ये बहुत फेमस नाम है, है ना, मेरिल और वेस्टलर। इसमें आपको <coughs> या तो इसको ध्यान देना या तो इसको ध्यान देना, रीड मार लेना। इन्होंने क्या बोला है एक बात ध्यान रख लीजिएगा, लगभग सभी का उसी प्रकार का ही आंसर है। जैसे देखो हम इसको मान के चलते हैं, मेरिल को अभी ले रहे हैं एवरेज के हिसाब से। अगर किसी का आईक्यू 140 या उससे ज़्यादा आता है, 140 या उससे ज़्यादा आता है, तो उस प्रकार के बच्चे को क्या बोलेंगे? अत्युत्तम, मतलब अति उत्तम, वेरी सुपीरियर। ठीक है, क्या है वो? वेरी सुपीरियर है। क्या है? वेरी सुपीरियर है। ठीक, एक मूवी देखे क्या, बहुत ही प्यारी मूवी है, लूसी। क्या? लूसी, हॉलीवुड की मूवी है, डेढ़ दो घंटे की मूवी है, बहुत ही प्यारी मूवी है। उसमें ऐसा होता है कि जब जब एक माँ अपने बच्चे को जन्म दे रही होती है तो वो महिला के गर्भ में एक केमिकल रिलीज होता है, उसका नाम याद नहीं आ रहा है, ठीक, केमिस्ट्री में से भी वीक है। वही केमिकल से ना कई स्मगलर लोग ड्रग बनाए होते हैं, वैसी कुछ मिलता जुलता केमिकल से क्या ड्रग बनाए होते हैं। तो एक लड़की के बॉडी में वो ड्रग गलती से इंजेक्ट हो जाता है, तो अपने बुद्धि का वो ज़्यादा से ज़्यादा परसेंट यूज़ कर लेती है, एकदम होशियार हो जाती है, हर चीज़ उसको समझने समझने लग जाती है। वैसे लोग क्या वेरी सुपीरियर। आपने थ्री इडियट वाली मूवी देखी होगी, three idiot movie, three idiot movie, उसमें रैगिंग करने के लिए आते हैं, वहीं से उसकी बुद्धि दिख जाती है। रैगिंग करने के लिए आते हैं, परेशान करते रहते हैं आमिर खान को। आमिर खान अपने आप को एक रूम में बंद कर लेते हैं, तो फिर वो धमकी देता है कि भैया अगर तुम रूम से नहीं निकलोगे तो समझ जाओ। मूवी देखे होंगे, पूरी घटना बताने की जरूरत नहीं है। वो तुरंत फिर ऐसा हरकत करता है कि फिर बाकी लोग रैगिंग करना छोड़ देते हैं। क्या है वो, वैसे वेरी सुपीरियर टाइप के आदमी हैं इन लोग, ठीक है, चम्मच में आओ। हाँ, Yogendra Sahu, Yogendra Sahu मेरे नाम से भी कोई स्टूडेंट है जी, ठीक। 120 से एक के लोग हैं तो इन लोग क्या सुपीरियर हैं। 110 से 119 है तो औसत से थोड़ा उच्च है, मतलब एवरेज से ऊपर। और 90 से 109 के बीच है ना, मतलब 100 के आजू बाजू, 10 10 कम हो सकता है, 10 ज़्यादा हो सकता है, तो ऐसे लोगों को एवरेज बोलते हैं। मतलब जिनकी आयु 90 से 109 के बीच है उनको एवरेज स्टूडेंट बोला जाएगा। एवरेज है वो, बुद्धि में एवरेज है। क्लियर? देखो फिर 80 से 89 हुआ ना तो इन लोग मंद व्यक्ति के, औसत से निम्न, मतलब एवरेज से थोड़ा सा कम, बिलो एवरेज है। और जो एकदम भोकोलोलो टाइप के लोग हैं उन लोगों की श्रेणी में आते हैं 70 से 79। इन लोग कौन सी श्रेणी के हैं? भोकोलोलो, बॉर्डर लाइन बोलाते हैं इसको। एक गाना है, रैप है, मेटूरा भोकोलोलो।
ठीक, तो ऐसे बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल हो जाता है, ऐसे बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल हो जाता है। किसको? बॉर्डर लाइन वाले लोग को। जीरो से सिक्सटी नाइन के बीच हुआ, मानसिक रूप से दोषी है, है ना, मेंटली डिफेक्टिव है, डिफेक्टिव पीस है, मेंटली डिफेक्टिव पीस है। कौन? जीरो से सिक्सटी नाइन में। ठीक, तो लड़के लोग, हम दोस्त लोग आपस में एक दूसरे को ऐसे चिढ़ाते हैं कि अलग अलग, तो इन आईक्यू वाले को बोला जाता है चैंपियन बोल देते हैं हम लोग प्यार से, अलग अलग लोग अलग अलग नाम से बुला देते हैं। ठीक, मिर्ज़ापुर में मुन्ना भैया का एक दोस्त रहता है ना, तो उसको जिस नाम से बुलाया जाता है, तो हम लोग अपने दोस्तों को वैसे ही बोलते हैं। तो उन लोग क्या है, मेंटली डिफेक्टिव है। ऐसे लोगों को फिर सिखाया नहीं जा सकता, मतलब इनको सिखाते सिखाते आप भूल जाओगे, इन लोग नहीं सीखेंगे। तो अब क्लियर है, मालूम चल गया कौन कैसा आईक्यू वाला। उसके लिए टेस्ट होता है मानसिक आयु के लिए, उसके बिहेवियर को देख के किस परिस्थिति में वो कैसे डिसाइड करता है, उसके टेस्ट पे हम लोग थोड़ी नहीं जाएंगे। ठीक, चार्ट देख लोगे तो ऊपर आते हैं। अब बहुत सारी थ्योरीज प्रचलित हैं। हम्म, बुद्धि के सिद्धांतों की समझ एवं सीखने में भूमिका, understanding of theories of intelligence and role in learning. विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने, मतलब बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट थे, बुद्धि की व्याख्या अपने अपने विचारानुसार की है। बुद्धि हमेशा वातावरण पर भी निर्भर करती है। बालक जिस प्रकार के वातावरण में रहता है उसकी बुद्धि, अच्छा वापस बड़ा करो, ओके, उसमें बुद्धि का विकास भी उसी प्रकार से होता है। अब देखो अलग अलग थ्योरी है, इस थ्योरी को मैं समझाता हूं। जैसे जैसे पहला थ्योरी है एक कारक सिद्धांत, यूनिटरी और मोनार्किक थ्योरी, इसको ध्यान रखना। इसके प्रतिपादक कौन है? प्रोपाउंडर। प्रोपाउंडर कौन है? प्रोपाउंडर हैं बिने, टर्मन एवं स्टर्न। ये सारे नाम जिक्र किए हुए हैं पहले, उसको याद रखना आप। तो बिने, टर्मन एवं स्टर्न, इन्होंने यूनिटरी और मोनार्किक थ्योरी दी। इस थ्योरी के समझ लो समर्थक भी है और प्रोपाउंडर है, उन्होंने थ्योरी लाई। अब इन्होंने जो देखा वो बता दिया। मैं उदाहरण के तौर पे समझ रहा हूं, अगर लड़के जो क्रिकेटर्स देखते होंगे, एबी डिविलियर का नाम सुने होंगे, हाँ जूम कर दिया समता ठाकुर जी, जूम कर दिया ना। सन्नी देओल का आईक्यू 900 प्लस, सन्नी देओल ही लिखना चाह रहे हो ना। खैर क्या था, बिने, टर्मन एवं Stern, unitary theory. AB deliver, AB deliver बोलता हूँ, AB de Villiers, ABD, AB de Villiers. अब एबी डिविलियर्स ऐसा इंसान है जो बेसबॉल भी अच्छा खेल लेता है, बैट बॉल भी खेल लेता है, मतलब क्रिकेट भी अच्छा खेल लेता है, फुटबॉल भी अच्छा खेल लेता है, पढ़ाई में भी बहुत अच्छा था।
तो ऐसे प्रकार के लोगों को बिने ने देखा कि अगर कोई एक व्यक्ति किसी एक काम को बहुत अच्छे तरीके से कर लेना, मतलब समझदार टाइप का व्यक्ति है, तो उसने बोला कि वो हर काम को अच्छे से करेगा, जबकि ये संभव है क्या? हाँ, बहुत लोगों में हो सकता है। जैसे आप आ, किसी आपके दोस्त होंगे, एक्सपेक्ट करते हो कि यार वो दोस्त बहुत समझदार है, वो हर काम, उसको कोई भी प्रॉब्लम दे लो वो बहुत अच्छा सजेस्ट कर लेगा आपको। आप अपना प्रॉब्लम शेयर करने जाओ उसको, तो किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो वो आप उसको अच्छे से डील करेगा, बताएगा उसका सॉल्यूशन। तो ऐसे बहुत सारे आदमी मिलते हैं, लेकिन इस थ्योरी को बाकी लोगों ने नकार दिया, बोले ऐसा कैसा पॉसिबल है कि कोई व्यक्ति एक काम में अच्छा है तो सभी काम में अच्छा हो सकता है। अभी हमारे घर काम चल रहा है, कारपेंटर आ रहे हैं, तो वो लकड़ी से रिलेटेड सारे काम कर ले रहे भाई, सब चीज़ बना के चल दे रहे। अब उसको मैं बोलूँगा कि आप पढ़ा दो, तो पढ़ा पाएगा क्या? नहीं पढ़ा पाएगा ना। तो वो थ्योरी किसमें आती है? यूनिटरी थ्योरी में। यूनिटरी थ्योरी, एक कारक सिद्धांत, मतलब एक ही फैक्टर बोला अगर एक इंसान एक काम में अच्छा है ना तो सभी काम में अच्छा होगा, ऐसा ये थ्योरी था। जैसे अगर कोई एक एक बच्चा, अभी आप में ही आप में ही देखो, हाँ कुछ अपवाद भी होते हैं, ऐसे नहीं कि नहीं होते। जैसे किसी बच्चे का मैथ्स भी अच्छा होगा, किसी का जीके भी अच्छा होगा, किसी का इंग्लिश भी अच्छा होगा, किसी का हिंदी भी अच्छा होगा, सब अच्छा होगा, इंसान भी अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। हाँ तैराकी भी है डिविलियर्स का, हाँ हाँ थ्री सिक्सटी डिग्री। सर आज बस, अब क्या बोर लग गया जी इतना जल्दी? तो क्या बता रहा हूँ, अभी आप में कोई ऐसा बच्चा होगा जिसका जीके उसको कुछ भी रटने बोलो तुरंत रट लेगा, लेकिन बोले सर मैथ्स नहीं बन पाता। अभी दिख रहा था नहीं चार सौ पाँच सौ आई क्यू लाने वाले लोग हैं, नया थ्योरी दे दिए थे भाई उन लोगों को, चार सौ पाँच सौ एज ला दे रहे हैं, ठीक। तो कुछ लोगों का जीके बहुत अच्छा हो सकता है, मैथ्स नहीं। तो ये थ्योरी को उतना मान्यता नहीं मिला। देखो इस सिद्धांत के प्रतिपादक बिने, टर्मन और स्टर्न है, सबका नाम हम देख चुके हैं। इस सिद्धांत, इस प्रिंसिपल के अनुसार बुद्धि एकमात्र शक्ति है जो व्यक्ति के सभी क्रियाओं को प्रभावित करती है। यह केंद्रीय भाग है। इसके आधार पर रॉस ने बुद्धि को जन्मजात बताया। रॉस रॉस वाला नाम पहले भी जिक्र किए हैं। बुद्धि सर्वव्यापी मानसिक शक्ति है। इस सिद्धांत के अनुसार जो व्यक्ति एक कार्य को कुशलता एवं बुद्धिमत्ता के साथ कर सकता है वह दूसरे कार्य को भी उसी कुशलता के साथ कर सकता है। बुद्धि एक अविभाज्य इकाई है, अनडिविजिबल यूनिट, अनडिविजिबल डिविजिबल यूनिट, बिने ने बोला। समझ आ रही बात? अगर इसके सिद्धांत, इस थ्योरी के हिसाब से, इस प्रिंसिपल के हिसाब से बोलते हैं कि अगर कोई व्यक्ति एक काम को बहुत अच्छे से कर पा रहा है तो वो दूसरे काम को भी अच्छे से कर पाएगा। लेकिन इस थ्योरी के जस्ट अपोजिट एक और थ्योरी सामने आई, एक और थ्योरी, हाँ मेमोरी का, ओके यार मेमोरी का लेने वाला था ना, ठीक ठीक, फिर कल संडे को क्लास रख लेंगे हम लोग, है ना, मैं बता दूंगा लास्ट में।
इस थ्योरी के विपरीत एक और थ्योरी है द्विकारक सिद्धांत, two factor theory. Two factor theory में, टू फैक्टर थ्योरी में एक स्पीयरमैन, याद रखना, सिंगल थ्योरी को कौन कौन ने सपोर्ट किया? बीने ने सपोर्ट किया यूनिटरी थ्योरी को, बीने ने। और किसने? उसके चेला जो थे साइमन, वो नहीं, साइमन नहीं था जी, साइमन नहीं था, टर्मन था, साइमन बोलता हूँ, टर्मन, ये याद रखना इन लोग को। कौन था? टर्मन। और कौन था? स्टर्न, जो विलियम स्टर्न था वो। इन सभी ने यूनिटरी थ्योरी को सपोर्ट किया, एक कारक थ्योरी को। लेकिन लेकिन स्पीयरमैन जस्ट इसके अपोजिट जाते हैं। 1904 में इन्होंने बोला अपने प्रयोगात्मक अध्ययन, मतलब बहुत सारे प्रयोग किए उन्होंने, रिसर्च किए और अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, मतलब उसको सामने रखा, पेश किया। और क्या बताया? बुद्धि के लिए दो थ्योरी बताया, एक जी फैक्टर और एक एस फैक्टर। जैसे अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप समझ लेना, समझ लेना। जैसे गाड़ी चलाते हो आप लोग, कुछ काम तो हम सभी के सब अच्छा कर लेते हैं, कुछ सामान्य काम है उसको हम सब अच्छे कर लेते हैं। जैसे बाइक मैं भी चला लेता हूँ, आप भी चला लेते होंगे, सब चला लेते होंगे, है कि नहीं? गाड़ी सब चला लेते हैं। कार, अगर कार जिसके घर है वो तो चला ही लेता होगा ना, कार नहीं है तो नहीं चला पाते होंगे, बात है, बाकी गाड़ी तो सब चला ही लेते हैं। तो ये कैसा हो गया? जनरल फैक्टर भी है, कुछ काम को सब थोड़ा थोड़ा कर ही लेते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करते। तो जैसे बाइक चलाने की योग्यता हो गई, क्रिकेट क्रिकेट खेलने की योग्यता सब में हो जाती है। जैसे लड़कों की बात कर रहा हूँ, आमतौर पे सब पैदा हुए और बैट बॉल लेके मैदान चल दिया, ऐसा रहता है, तो क्रिकेट सब लगभग खेल ही लेते हैं, है ना। तो सब में एक सामान्य कला सब में पाई जाती है, है कि नहीं? लेकिन हम ही लोगों के बीच से कोई एक ऐसा व्यक्ति होगा, नॉर्मल क्रिकेट तो सब खेल लेते होंगे, लेकिन कोई विराट कोहली बन गया, कोई सचिन बन गया। अब गाड़ी तो सचिन भी चला ले रहे भैया, लेकिन सचिन जैसा कोई क्रिकेट खेल पा रहा है क्या? नहीं। तो सचिन ने क्या किया, उस क्रिकेट को हॉबी बना लिया, उस पर कई साल तो प्रैक्टिस किए, कई सालों तक प्रैक्टिस किए और उस पर स्पेशलाइजेशन हासिल कर लिया, एक्सपर्टाइज हासिल कर लिया। तो उसके लिए सचिन के लिए क्रिकेट क्या हो गया, स्पेशल फैक्टर हो गया, जो दूसरा शायद ही कर पाए। गाना थोड़ा बहुत हम सब गा लेते होंगे या कई लोग नहीं भी गा पाते होंगे। अभी मैं ही गाऊँ तो अभी 170 से ऑडियंस 70 हो जाएंगी।
तो थोड़ा बहुत तो सब गा लेते, लेकिन अरिजीत सिंह जैसे कोई गा पाया क्या? नहीं। वैसे तो बहुत कम लोग हैं ना, उन्होंने क्या सालों साल रियाज किया होगा उसका, तब जाके उन्होंने वहां पे स्पेशल फैक्टर लाया। तो यही बोल रहा है स्पीयरमैन ने अपने सिद्धांत सिद्धांत बुद्धि के दो कारक बताए, जिसका पहला कारक जी फैक्टर जनरल फैक्टर तथा दूसरे कारक को एस फैक्टर स्पेशल फैक्टर की संज्ञा दी। स्पीयरमैन ने जी एवं एस कारक को निम्न रूप से समझाया, कैसे समझाया देखो। जनरल फैक्टर, स्पीयरमैन के अकॉर्डिंग व्यक्ति में पाया जाने वाला तत्व या सामान्य योग्यता विशिष्ट तत्व या विशिष्ट योग्यता से अधिक महत्वपूर्ण होता है। इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या क्या है देखो, यह तत्व सभी व्यक्तियों में कम या अधिक मात्रा में मिलती है, मतलब थोड़ा बहुत कम ज्यादा। जैसे हो सकता है हम अच्छा गाड़ी चला लेते होंगे, लेकिन हमसे बेहतर लड़कियां गाड़ी चला लेती हैं कि नहीं, गलत बोल रहा हूँ क्या? हम नॉर्मल गाड़ी चलाते हैं, लेकिन लड़कियां बहुत अच्छे तरीके से गाड़ी चलाती हैं। लड़कियां कभी किसी को ठोकी हैं क्या? हम भले ठोक लेते हैं, हम भले छपरी जैसा चला लेंगे, लेकिन लड़कियां तो बहुत अच्छा गाड़ी चलाती हैं। तो थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन लेकिन सब चला लेती हैं, है कि नहीं? चलो क्या बता रहा था अभी, कुछ कमेंट देख के ध्यान भटक जाता है। स्पीयरमैन के अनुसार व्यक्ति में पाई जाने वाला तत्व या सामान्य योग्यता, हाँ देखो कुछ कम ज़्यादा मात्रा में मिलती है। यह तत्व तो व्यक्ति में जन्मजात होता है, सब कोई कर ही रहे भैया, सब भागा दौड़ी तो कर ही लेते हैं, सब पैदा होते साथ बोलना चालू कर देते हैं ना, तो आप क्या बोल रहे हो तो बहुत बड़ा काम कर रहे हो, नहीं, कोई दो साल में बोल रहा है, कोई तीन साल में सीख रहा है, कोई चार साल में सीख रहा है। जो जूही जी बोल रही है हाँ सर समझ रहे हैं आप क्या होना चाह रहे हो, लड़कियां एक्सेप्ट नहीं कर पा रही कि हम अच्छा गाड़ी चलाते हैं, फिर और क्या बोले। तो यह तत्व व्यक्ति में क्या होती है, जन्मजात होती है, है ना। तो ये सब सारे क्वालिटीज सब कोई कर ही लेते हैं। <clears throat> चलो, यह तत्व या योग्यता व्यक्ति में सभी मानसिक कार्यों में प्रयोग की जाती है। अब ये देखो लड़ाई झगड़ा सब लड़के कर ले रहे हैं, हर कोई मारा पीटी कर ले रहे हैं, हर कोई लड़ने में आ गए हैं, लेकिन कोई ग्रेट खली जैसा हो गया क्या, कोई अंडरटेकर जैसा हो गया क्या, ब्रूसली जैसा हो गया क्या? नहीं हुआ ना। तो normal one to one fight सब कर ले रहे हैं, लेकिन कोई ब्रूसली निकल जा रहा है, वो इसका स्पेशल फैक्टर हो गया। यह तत्व या योग्यता व्यक्ति में सभी मानसिक कार्यों में प्रयोग की जाती है। सामान्य तत्व या सामान्य योग्यता का स्थानांतरण एक विषय से दूसरे विषय में हो सकता है। सामान्य तत्व या सामान्य योग्यता भाषा, दर्शन, सामान्य ज्ञान, सामाजिक अध्ययन जैसे विषयों के सीखने में महत्वपूर्ण होती है। ठीक है। विशिष्ट तत्व, स्पेशल फैक्टर, स्पीयरमैन के अकॉर्डिंग विशिष्ट तत्व मतलब जो स्पेशल फैक्टर है या स्पेशल कैपेबिलिटी है, उसका संबंध व्यक्ति की स्पेशल एक्शन से होता है। इसकी प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं। मतलब स्पेशल फैक्टर कोई स्पेशल एक्शन करेगा ना तब मालूम चल जाता है यहाँ भाई इस पे एक्सपर्टाइज हासिल कर ली इसने, स्पेशलाइजेशन हासिल कर ली है। जैसे अब कोई क्रिकेट खेल रहे हैं, जितने भी क्रिकेटर ले लो, विराट कोहली का उदाहरण हो गया, धोनी का उदाहरण हो गया, तो भैया बाकी सब काम अच्छे नॉर्मल तरीके से कर लेते, लेकिन जब उस, उसके एक्शन देखे गए, जब वो क्रिकेट खेला, तब मालूम चला भैया हाँ धोनी अलग ही खिलाड़ी है। तो यह तत्व या योग्यता अर्जित की जा सकती है, इसको अर्जित किया जा सकती है बाई प्रैक्टिस। ये जो कैपेबिलिटी है ये अर्जित किया जा सकता है, अर्न किया जा सकता है। यह तत्व या योग्यताएं विभिन्न व्यक्तियों में विभिन्न और भिन्न भिन्न मात्रा में होती है। जरूरी नहीं कि मैं अगर मैं अच्छा पढ़ा पा रहा हूँ, अच्छा पढ़ा ले रहा हूँ, तो जरूरी नहीं कि मैं अच्छा खेल भी लेता हूँ। मैं साइंस का, मैथ्स का, इंग्लिश का, हिंदी का टीचर अच्छा हो सकता हूँ, जरूरी नहीं कि मैं स्पोर्ट्स का टीचर हूँ, है कि नहीं। विशिष्ट तत्व या विशिष्ट योग्यता का स्थानांतरण नहीं होता, ये भैया ट्रांसफर नहीं होता। मतलब ये ट्रांसफर वाली बात ऊपर भी थी ना, वो क्या था कि जैसे अगर मैं बाइक अच्छे से चला ले रहा हूँ समझना, तो मैं स्कूटी भी थोड़ा ठीक ठाक तरीके से चला लूँगा। लेकिन अगर मैं, अगर समझ लो मैं क्रिकेट बहुत अच्छे से खेल लेता हूँ या मैं बैटिंग बहुत अच्छे से कर लेता हूँ, तो जरूरी नहीं कि मैं बॉलिंग, क्योंकि बैटिंग का मैं हो सकता है प्रैक्टिस किया हूँ सालों साल, तो जरूरी नहीं कि बैटिंग से बॉलिंग में ट्रांसफर हो जाए। क्रिकेट खेल रहा हूँ तो फुटबॉल में ट्रांसफर हो जाए, और कोई अलग अलग प्रकार का गेम खेलते होंगे, ठीक। विशिष्ट तत्व मतलब स्पेशल फैक्टर या स्पेशल कैपेबिलिटी कला, संगीत, हस्तकला आदि विषयों को सीखने में महत्वपूर्ण होती है, है कि नहीं। अरिजीत सिंह हर कोई बन पाता है क्या? नहीं बन पाता। यदि एक व्यक्ति में एक से अधिक विशिष्ट योग्यताएं हैं तो इन विशिष्ट योग्यताओं में कोई विशेष संबंध नहीं पाया जाता। इसको छोड़ दो पॉइंट को, बाकी ऊपर का पॉइंट मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा, इतना क्लियर है? Thank you. ये हमारा स्पेशल करेक्टर हो गया जी, ठीक। थॉर्नडाइक का बहुकारक सिद्धांत, अब ये थोड़ा लंबा है क्या, देखो ऊपर, ऊपर के ये दो पॉइंट को याद रखना ना, ये सारे भी इंपॉर्टेंट है। अब ये जो योग्यताएं हैं, थ्योरीज हैं, ये जो कोर्स में दिए हुए हैं ना, तो उनको तो पीडीएफ मिल गया होगा, वो एक बार जरूर पढ़ेंगे। इसके बाद करना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सब जो है ना उतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट फिर भी मैं इसको शामिल किया हुआ हूँ। हम क्यों रिस्क लें, दस मार्क्स के सवाल है, क्यों रिस्क लें, है ना। तो लगभग सब चीज़ बता दिया। और एक मेरे टीचर होने की मेरी सार्थकता कब होगी, जब मैं आपको बता पाऊँ कि क्या एग्जाम में इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है, नहीं तो पढ़ने के लिए तो कहीं भी पढ़ डालोगे, ठीक। तो जो आज की क्लास जो बताया उसको याद कर लेना, एक एक चीज़ को जितना भी बताया हूँ। तो <clears throat> अभी फिलहाल मेरे ख्याल से आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं। रिकॉर्डिंग ऑफ करना, लाइव चलने दो।